एलो फ्रेंट्स Welcome back to my channel अज़े बनाने वाले हैं वन ये बीबी गल्फ रॉक जिसके लिए मैंने इए यह नेट यह फैब्रिक लिया है गॉर्डन कलर का और टू मीटर नेट का फैब्रिक और एक मीटर मैंने लाइनिंग ली है कि तुछ लिए कटिंग स्टार्ट करते हैं तो उसके पहले लाइनिंग के कटिंग कर ली है हमें इसको इस तरीके से यह मैंने एक मीटर लाइनिंग लिए है इस तरीके से इसको फूफोल कर लेना है और इस तरीके से इसको ट्रेंगल सेफ में रख देना है उसके बाद उपर से इसकी जो लैन था वो छोदा इंच है यहां से हम 3 इंच पे मान कर लेंगे यहां से 3 इंच मार करने के वाली है 13 इंच जो छेगी है लेकिन हमें 11 11 इंच पे झाल है तो हम 11 इंच मार कर लेंगे पूरे में इसको राउंड कर लेना है अब यहां से फोर इंच पर मार करेंगे पूरे में इस तरीके से 11 इंच पर क्या है इसको भी इसी तरीके से राउंड कर लेंगे यह हमारा 3 इंच पर था और यह 11 इंच पर और यह 4 इंच पर उपर के साइड से शरीविस के कटिंग स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हमें उपर वाले पार्ट को अलग कर लेना है यह उपर वाला पार्ट हमारा अलग उच का है अब इसको कट कर लेना है इसको भी हमने अलग कर लिया है और इसको इस तरीके से खोड़ लेंगे और जिस तरीके से फोर इंच भी मार्क है यह वाला इसको पूरा कर लेंगे राउंड में इस तरीके से मार्किंग कर लेनी है और इसको कट कर लेंगे तुझे की लाइनिंग कटिंग कंप्लेट होचके है यह हमार बास इस तरह से टूपीस आचके है यह कुछ इस तरह कैसे आजाएगा और इसके नीचे यह से इन तरह के से मैंने नेट को रख लिया अया पहले फोल फूल की है और फिर ट्रिंगल सीप में यह भी स्की लैंड 14 इंच है और यहाँ पे भी थ्री इंच पिर मार कर लेंगे इस तरीके से लाइनी की कटिंगी थी सेम वैसे ही इसकी भी कटिंग कर लेनी है 3 इंच पे से फिर हम 11 इंच भी माग करेंगे और इसको रौंड कर लेंगे उसके बाद यहां से 4 इंच पे इसको भी कट कर लेंगे को देखे हैं और यह मारी लेन की कटिंग मतलों मेल फैब्ली की कटिंग हो चुकिया है यह देखिए और यह हमारा फाला दोनों कम्प्लीट हो गए हैं यह लाइनिंग है और निचे नेट दर्वी नेट लाइनिंग दोनों एक साथ है अब हो करेंगे उपर के बाट के कटिंग तो कपरे को मैंने इस से किसे फोल लेयर में रखा है अब इसकी माकिन स्टार्ट करते हैं जो हम उपर की बॉटम की लाइन रखेंगे वह एक इंच रखेंगे इस तरीके से यहां से 8.5 इंचिस है और पर से सोल्डर लेंगे हम 4 इंचिस के आर मोल लेंगे 4.5 इंचिस के सबी निसाओं को मिला लेना है इसकी कटिंग कर लेनी है नेक जो लेंगे तो हम नेक भी अभी कटिंग कर लेते हैं तो नेक की जो लेंथ है वह हम 2.5 इंचिस के लेंगे और विर्थ 2 इंचिस के इसको इस तरीके से सीधा कर लेना है और इस तरीके से राउंड शेप दे देंगे यह मारा फ्रेंट करनेक के बैक करनेक बाद में कट करेंगे कर दो कर देती हूं ता कि आपको दिखे अब पर से एट इच इसको कर लेंगे सीधा पहले आर्मॉल कट करेंगे इस तरीके से कटी मुझ की है अब इसको नियाद निकालेंगे दोनों पार्ट को लग इस फ्रेंट करनेक है अब हम बैक कनेक कट करेंगे कि हमार बैक पार्ट इसको इससे टू फूल करना है और यहां से टू इंच और इसको इस देखे से वी शेप में कट कर लेना है तो देखे मेरा बैक कनेक को कट हो गया है और इसको लाइनिंग पर रखके भी काट लिया है बुक्रम भी है जो 20 इंच लंबी है और 6 इंच चोड़ी जदी कप्रो की कटिंग हो चुकी है तो चटते हैं स्टिचिंग की तरह तो देखे मैंने जो टू पार्ट कट किये थे स्कुर्ट के लिए तो फ़ले हम फ्रो की स्कुर्ट त्यार करेंगे तो हमें दोरु पार्ट को लाइनिंग और नेट को एक दूसी साथ जोइन करतेंगे इस तरीके से पार्ट करते हैं जो पार्ट करते हैं झाल यह हमारी स्लैल अचुकी है अब इस ही तरिके से हम इदनी चीफी साइब पर भी स्लैल अगा लेगे स्लैल अचुकी है अचुकी है अचुकी है अचुकी है इसको कट कर लेना है जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रक पैपरिक है तो देखें इसकी कटिंग और स्टीचिंग कम्प्लीट है अब जो बड़ा वाला पाट था इसको भी जैसे हमें चोटा वाला पीस त्यार किया सेम इसको भी सी तरीके से कम्प्लीट कर लेना है सेम आप सेम चोट भी जैसे कम्पट था जाएं है झाल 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 तो दिखिए इस पर इस नहीं लवा के कंप्रीट कर लिए हैं हमने और यह हुआ छोटा वाला पार्ट है दोनों के एक दूसरे के साथ जोइन करना है तो पहले हमें छोटे वाले पीस को रखना है उपर से इसके बड़े वाले पीस को रखना है इसको सिक्यूर कर लेंगे और इसमें सेके से प्लेटे डालके इसको फिक्स कर लेना है इससे इसका घेर ज्यादा आएगा इसको फ्रोक का लुक भी बहुत अच्छा लगेगा आप चाहें तो इसमें एक दो लेयर और ऐसी जोट सकते हैं अगर आप कोई जोड़ा उल्डों करना है झाल झाल अब इस पे पूरे पे लाई लगा लेंगे पिन को एक साइट रख निकाल के रख देना है और लगाती जाना है झाल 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 धीक स्ले कम्प्लेट होचके है अब मने इसके निचे भी इस ले लगा लेंगे एस पे भी में इस ले कम्प्लेट करेंगे हैं इस तरी की लेर सब इसको प्रिटेच कर लेंगे कर दो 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 कि अधिक हमने नीचे वाले पार्ट पर इसको जोइन कर लिया है सेंव तरीकसे हम इस वाली पार्ट पर इसको टेज कर लिया है इसका लुब बहुत अच्छा रहा है अभूम इसमें बुख्रम बुख्रम से क्या होई है फूली फूली दिखेगी इसे इसका लुख और भी अच्छा हैगा तसको फिले मुयां से फॉल्ड कर लेंगे और फेस पिस लाई दे देंगे आप चाहें तो इसमें केन केन भी लगा सकते हैं पर केन केन चोटी बेबी के लिए ठीक नहीं है क्योंकि वह ज़्याद़ चुपता है वो क्रम एक वाश के बाद जो है ना नॉर्मल हो जाएगा और इसके निचे हम लाइनिंग भी देंगे तो देखिए इस तरी किसमें इस पिस लाई लगा ली गया और जैसे हमने इन दोने पार्ट को जोइन किया था प्लेटे डालके इसी इन तरी के से में बुक्रम को इसमें टेच कर लीना है फिर इसी के उपर इसी तरी के से लाईनिंग को टेच कर लीना है तो देखिए मैंने इसमें बुक्रम में टेच कर ली है और लाइनिंग भी तो देखिए इसका लुक बहुत ज़्यदा अच्छा रहा है इस तरी के से एक इपी फूली फूली दिख रही है अब उपर के बाट के स्लै करते हैं तो नेक और नीचे हैं दोनों पर स्टिच कर ली है और इसको कट कर देंगे और नीचे के साहर से भी जो थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा फेपर के उसको भी इसको राइट शेट टर्ण कर लेंगे और फिनीचिंगी स्लै दे देंगे फिर इसके उपर मैंने आर्म और साइड से स्टिच करके कट कर लिया है और इस पे एक लेस्ट लगा लिए इस तरह कि हमें एक उरे पट्टी कट करके इसके सोल्डर पे राइट साइड से इसमें जोइन कर लेनी है देखे इस तरिकत से स्टिच लगा लेंगे और इसको ऐसे पलटके इस पे इस स्लै देनी है सेम पर ही कैसी बैक पार्ट को भी कंप्लीट कर लेंगे हैं यह अपने मैंने लेट्स भी लगा दी है देखे मेरे बैक और फ्रेंट दोने तियार कर लिए है अब हम सोल्डर अटेच करेंगे हो नही प्रेंगे तियार करेंगे है कि इस व्लार अटेच कर लिए इस अपृ टेच लिह क्योंकर ही बढौने फिर दोत दोते हाँ थे युड़ने जाए वह ए एंद प्रोबड़कों दोतला है आए जाए जाए शुणाणाओ करेंगे इसके अब फिटिंग करेंगे इसकी करेंगे इसको इस तरीके से उल्डा कर लेना है अब दोनों सैट से हमें इस पर दो इंच पर मार्किंग कर लेनी है आप अपनी मीजमेंट के हिसाब से इसकी फिटिंग कर लीजिए मैं इसको सीधा कर लेंगे इस पर स्टिचिंग कर लेंगे स्टिचिंग करने के वाद यह कुछ इस तहीं कसी दिखाए देगा विसकर्ट और दोनों पार्ट को में आप इसमें ज्वेंट कर लेंगे ज्यादा फूली फूली दिख रही है जिससे की स्टिचिंग नहीं दिखाए दे रही है उसके लिए सौरी वैसे हम आपको इसको नॉर्मल तरीके से एक दूसरे के साथ स्टिच कर लेना है देखिए स्टिच करने के बाद यह फ्रॉग को जिस तरीके से दिखाए देगा इसका लुप बहुत प्यार है आया है और दिखिए ये बेबी ने पेंबे आया है